नमस्कार दोस्तों, BYJU'S Government Exams Prep channel में आप सभी का स्वागत है। आज हम 5 जनवरी 2021 के समाचार विश्लेषण आपके सामने प्रस्तुत कर रहे हैं, जिसमें द हिंदू अखबार के प्रमुख आलेखों की हम समीक्षा करेंगे और उसमें प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा से संबंधित प्रश्न भी आपको प्रैक्टिस के लिए दिए जाएंगे। हम अपनी पहली न्यूज़ पर आते हैं और ये पेज नंबर 6 के पार्ट पर जीएस पेपर थर्ड में यानी इकोनॉमी के पार्ट से इसको हम जोड़ सकते हैं। और यहाँ पर अगर हम देखें तो तमिलनाडु के जो विधानसभा चुनाव बहुत नज़दीक हैं, तो वहाँ पर एक प्रमुख राजनीतिक दल है जो एक्टर कमल हासन के द्वारा प्रारंभ किया गया है, मक्कल निधि मयम यानी एमएनएम। तो अगर हम कमल हासन की एमएनएम पार्टी की बात करें तो उनके द्वारा अपना जो घोषणा पत्र जारी किया गया है उसमें उन्होंने ये बात करी है कि जो भी महिलाएं हैं जो घर के कार्य प्रमुख रूप से एक तरह से अभी कर रही हैं और उसके लिए कोई मौद्रीकरण नहीं है, यानी जो वो कार्य घर पे करती हैं उसके बदले में किसी तरह का मुद्रा रूप में उनको योगदान मिलता हो ऐसा नहीं है। तो उनके द्वारा अपने घोषणा पत्र में ये कहा गया है कि जो भी हाउस वर्क होते हैं यानी जो गृहिणियों के द्वारा किए जाने वाले कार्य हैं उसके बदले में एक आय का जो हिस्सा है वो महिलाओं को सुनिश्चित किया जाएगा। घरों में महिलाओं के द्वारा जो भी गृह कार्य किए जा रहे हैं उनको एक तरह से मान्यता प्रदान करना और उनको मौद्रीकरण यानी उसका मौद्रिक रूप में कुछ योगदान उनको मिल पाए, इसको लेकर जो चर्चा है वो पुनः एक तरह से प्रारंभ हो गई है। तो इसी संदर्भ में यहाँ पर आपका आर्टिकल में डिस्कशन किया गया है। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो गृहिणियों को घर पर काम करने के बदले एक वेतनभोगी पेशे के रूप में कभी भी पहचान नहीं मिली। तो यहाँ प्रमुख कोशिश ये है कि गृहिणियों का जो भी घर में काम है उसको एक वेतनभोगी पेशे के रूप में स्वीकार किया जाए। अभी तक क्या है कि गृहिणियों का जो कार्य है उसको मान्यता प्राप्त नहीं है और असंबद्ध है, यानी वो कहीं से भी रिलेट नहीं किया जाता है कि उसे एक तरह से अर्थव्यवस्था में किसी योगदान के लिए उत्तरदायी माना जाए, ऐसा नहीं है। अगर कोई व्यक्ति श्रमिक के रूप में पूंजी निर्माण में योगदान कर रहा है तो घर में एक तरह से एक ऐसी स्थिति बनाना जिससे कि वो सुचारू रूप से काम कर सके, ये भी काफी महत्वपूर्ण हो जाता है। तो ये स्थिति दिखाती है कि महिलाओं के द्वारा जो घर में कार्य किए जा रहे हैं वो कहीं ना कहीं श्रमिकों को एक अच्छी स्थिति देने के लिए एक उत्तरदायी कारक है। तो ये कारक अगर हम लें तो अप्रत्यक्ष रूप से कहीं ना कहीं दुनिया के अर्थव्यवस्था में जो गृह कार्य हो रहे हैं, जो महिलाओं के द्वारा किए जा रहे हैं, उनका भी योगदान एक तरह से अर्थव्यवस्था में बनता है। तो अभी तक उसको किसी भी तरह की मान्यता प्राप्त नहीं है, इसीलिए इस तरह की जो सवाल हैं वो फिर से उठ रहे हैं कि गृह कार्य को भी एक तरह से जो मौद्रिक रूप में उसमें एक वेतन के रूप में महिलाओं को प्रदान किया जाना चाहिए। अगर हम महिला के अधिकारों के संबंध में देखें तो तीन बड़े आंदोलन माने जाते हैं। पहला अगर हम आंदोलन देखें तो ये एक तरह से आप 19वीं शताब्दी का अंतिम हिस्सा कह सकते हैं या 20वीं शताब्दी के बिल्कुल प्रारंभिक पार्ट पर। खासतौर पर अगर हम देखें तो अमेरिका में यह आंदोलन काफी बड़े पैमाने पर चला था और ये जो प्रथम आंदोलन कहा जाता है महिला के अधिकारों को लेकर, ये अंतिम रूप में एक तरह से सही साबित कब हुआ? जब 1919 में अमेरिकी संविधान में 19वां संशोधन किया गया और महिलाओं को मतदान देने का अधिकार दिया गया। महिलाओं के अधिकार के संबंध में जो प्रथम आंदोलन है, जो नारीवाद से संबंधित मान लिया जाए, तो यहाँ पर अमेरिका में महिलाओं को मतदान के जो अधिकार हैं वो एक तरह से निश्चित किए गए। तो ये पहले आंदोलन की एक सफलता मानी जाती है। दूसरा आंदोलन अगर हम देखें जो 60 और 70 के दशक में शुरू हुआ, जिसमें सामाजिक कार्यकर्ता बेटी फ्रीडन प्रमुख रूप से आगे थी, उनका ये मानना था और इस दूसरे आंदोलन में प्रमुख रूप से लक्ष्य रखा गया था कि कानूनी रूप में और सामाजिक रूप में जो महिलाओं के अधिकार हैं वो एक तरह से निश्चित किए जाएं, तो एक समानता लाई जाए, यानी कानूनी आधार पर जो पुरुषों को अधिकार है वो महिलाओं को भी मिले। जैसे अगर हम बात करें जो संपत्ति के अधिकार की बात करें, तो इस तरह के जो अधिकार हैं वहां पर समानता कानूनी और सामाजिक आधार पर महिलाओं को प्राप्त हो सके, ये 60 और 70 के दशक में एक तरह से कार्य किए गए। जहां तक तीसरे जो आंदोलन का चरण था, ये अगर हम देखें तो ये 1990 के बाद एक तरह से देखा जाता है और यहाँ पर महिला के जो अधिकार हैं उनको अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर एक मुद्दे के रूप में आगे बढ़ाया गया और माना यह गया कि ये जो महिलाओं के अधिकार का मुद्दा है ये नस्लवाद, जातीयता, वर्ग, धर्म, लिंग और राष्ट्रीयता, इन सभी को मिलाकर एक तरह से चर्चा किया जाना होगा। तभी एक तरह से हो सकता है कि महिलाओं के जो अधिकार हैं वो अंतर्राष्ट्रीय आधार पर एक तरह से स्थापित हो सकते हैं। तो जीवन से संबंधित सभी मुद्दों की जांच करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर महिलाओं के जो अधिकार हैं उनके लिए जो बात है वो 1990 के बाद की जाने लगी। तो अगर हम देखें तो आंदोलन शुरुआती रूप में अमेरिका, यूरोप में प्रमुख रूप से आगे बढ़ा, लेकिन आगे चलकर अन्य जगहों पर ये धीरे-धीरे विस्तारित हुआ। तो वर्तमान में ये जो बात की जा रही है कि जो गृहिणियां हैं उनको एक तरह से एक वेतन दिया जाए, एक मासिक रूप में भुगतान दिया जाए, ये इसी कड़ी में एक तरह से आप कह सकते हैं कि जहां पर उनके द्वारा घर में जो किया जा रहा है कार्य है उसको किसी तरह का मौद्रिक सुरक्षा नहीं मिला हुआ है, तो उस मौद्रिक सुरक्षा को देने के लिए यहाँ पर बात की जा रही है। अगर महिलाओं को घर पे काम करने के लिए कुछ वेतन एक तरह से प्राप्त होगा तो कहीं ना कहीं पुरुषों से एक तरह से स्वायत्तता या आप कह सकते हैं एक स्वतंत्रता उनको मिलेगी, क्योंकि पूर्ण रूप से उनकी निर्भरता पुरुषों पर रहती है और ऐसी स्थिति में कहीं ना कहीं महिलाओं को लेकर जो उनके अधिकार हैं वो संरक्षण नहीं प्राप्त कर पाते। तो महिलाओं के अधिकारों को और मजबूत करने के लिए उनको आर्थिक रूप से जो उनकी निर्भरता पुरुषों पर है वो एक तरह से कम करने की आवश्यकता है। तो इस दिशा में एक कदम इसको हम मान सकते हैं। भारत के अगर हम सामाजिक ढांचे को देखें तो महिलाओं को घर के कार्य ही करने चाहिए, इस तरह की एक लिमिट लगा दी गई है। तो ये लिमिट इसलिए बन जाती है क्योंकि घर का जो कार्य है उसके लिए किसी भी तरह का एक मौद्रिक या किसी भी तरह का वेतन नहीं प्राप्त होता है। तो महिलाओं के स्वभाव की जो अभिव्यक्ति है वो गृह कार्य के रूप में है, ये अस्वीकार करने का एक ही तरीका है कि इस तरह के कार्य को अगर हम वेतन से जोड़ देते हैं तो ये जो महिलाएं घर का कार्य ही करेंगी ये एक तरह से स्थिति हट जाएगी। तो एक रूप में आप देखें कि महिलाओं को केवल घर के कार्य करने के लिए योग्य जो माना जाता है, इस स्थिति को पलटने में ये जो मांग की जा रही है ये एक सहायक हो सकती है। और ध्यान रखें कि जो सामाजिक एक तरह से भूमिका महिलाओं की तय कर दी गई है, उसके खिलाफ एक तरह का ये विद्रोह आप मान सकते हैं। इसी मांग का अगर हम एक दूसरा पक्ष देखें, अभी तो हम सकारात्मक देख रहे हैं, अगर हम यहाँ पर एक दूसरा पक्ष देखें कि गृह कार्य के लिए वेतन अगर मान लिया जाए, इसे स्वीकार कर लिया जाए, तो होगा ये कि महिलाओं को घर के भीतर ही एक तरह से एक कैद करने की स्थिति बन जाएगी, क्योंकि घर कार्य करने के लिए उनको वेतन दिया जा रहा है। तो ये कहीं ना कहीं सामाजिक एक अलगाव को बढ़ाएगा और सामाजिक रूप से उनको जो सबल करने की प्रक्रिया है वो सीमित होगी। खासतौर से घर से बाहर जो भी आर्थिक अन्य संसाधन है या कार्य करने की स्थितियां हैं, वहां पर महिलाओं की जो लिमिट अभी बनी है उसको और ज्यादा बढ़ावा मिल सकता है, क्योंकि घर पर कार्य करने के बदले उनको एक वेतन मिलेगा। तो ये एक समस्या यहाँ पर देखी जा रही है। इसी के साथ साथ पुरुष जो गृह कार्य में अभी कोई साझेदारी करते भी हैं वो एक तरह से इससे पीछे हट जाएंगे, क्योंकि उनको लगेगा कि इस तरह के कार्य के लिए महिलाओं को वेतन दिया जा रहा है या उनको किसी तरह का मौद्रिक समर्थन दिया जा रहा है। तो पुरुषों की जो साझेदारी गृह कार्य में है ये भी रुक सकती है। तो ये समस्या के रूप में यहाँ पर एक तरह से देखा जा रहा है। तो असली में जब हम बात करते हैं महिलाओं को गृह कार्य के लिए वेतन देने की, तो इसका एक दूसरा पक्ष यह है कि मजदूरी की मांग करने से हम महिलाओं को नियमित घरेलू कामों से दूर रखना और उन्हें घर से बाहर रोजगार सहित सामाजिक जीवन के सभी क्षेत्रों में पूरी तरह से भाग लेने के लिए सक्षम बनाना। तो जब हम इस तरह की मांग करते हैं कि उनके गृह कार्य को आर्थिक रूप से कुछ मदद देकर एक तरह से उसको तय किया जाए, तो ये दर्शाता है कि हम उनके आर्थिक और सामाजिक जो एक अलगाव दिखता है उससे अलग करना चाहते हैं। इसके लिए आवश्यक यह है कि घर से बाहर जो रोजगार की स्थितियां हैं उनके लिए मजबूत की जाएं। तो ऐसी स्थिति में आने पर वो कहीं ना कहीं सामाजिक और आर्थिक रूप में सबल हो पाएंगी। अगर हम अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन के 2018 में प्रकाशित एक आंकड़े को देखें तो वैश्विक स्तर पर महिलाएं बिना किसी देखभाल के काम के कुल घंटों का छिहत्तर दशमलव दो प्रतिशत एक तरह से कार्य करती हैं। यानी अगर मान लीजिए 100 कार्य हैं तो लगभग छिहत्तर कार्य महिलाओं के द्वारा घर में पूर्ण रूप से किए जा रहे हैं। पुरुषों की तुलना में देखें ये तीन गुना अधिक है। एशिया प्रशांत क्षेत्र में अगर हम देखें तो यह आंकड़ा अस्सी प्रतिशत से ऊपर चला जाता है। अब सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि कौन सी महिलाएं हैं जिनको इसमें शामिल किया जाएगा, यानी घर पर कार्य कर रही हैं जो महिलाएं, तो कौन सी महिलाएं जिनको वेतन दिया जाएगा, क्योंकि इस तरह की महिलाओं में आप अलग-अलग श्रेणियां बांट सकते हैं। जैसे अगर हम देखें कि क्या उन महिलाओं को केवल दिया जाएगा जो पूर्णकालिक रूप से गृहिणी के रूप में काम कर रही हैं, या घर के बाहर मजदूरी करने वाली कई महिलाएं घरेलू कामकाज भी करती हैं, उन्हें किस आधार पर बाहर रखा जाएगा, यानी बाहर वो मजदूरी भी कर रही हैं और घर पर सारा काम करके भी जा रही हैं। इसी के साथ साथ अगर हम महिला श्रमिकों में देखें तो छोटे स्तर पर काम करके, जैसे सिलाई करके या भोजन बनाकर एक तरह से पैक करके उसको बेचना या अन्य छोटा व्यापार, अगर इस तरह के काम महिलाएं कर रही हैं तो क्या उन महिलाओं को अलग कर दिया जाएगा, क्योंकि इनके द्वारा भी घर के कार्य भी किए जा रहे हैं। तो ये ऐसे मुद्दे इनको आसानी से हल नहीं किया जा सकता है, क्योंकि ये निर्धारित करना किसको मिलेगा लाभ किसको नहीं मिलेगा ये आसान नहीं है।
शहरी क्षेत्रों में अगर हम देखें तो बड़े पैमाने पर महिलाएं जो बाहर ऑफिस में काम कर रही हैं वो घर का भी अपना 80 से 90 परसेंट काम स्वयं करती हैं। तो ऐसी स्थिति में उनको भी इस तरह का आर्थिक लाभ मिलना चाहिए। तो ये निर्धारित करना कि लाभ किसको मिलेगा या नहीं मिलेगा, ये काफी एक बड़ी समस्या यहाँ पर दिखती है। इसका एक हल ये हो सकता है कि अगर इस तरह की हम आय की बात कर रहे हैं कि गृह कार्य के लिए महिलाओं को दिया जाए, तो उसके बदले हम ये कोशिश जरूर कर सकते हैं कि गरीब परिवारों के लिए एक सार्वभौमिक बुनियादी आय की जो मांग है वो की जा सकती है। और यहाँ पर सुनिश्चित किया जाए किसी परिवार को इस तरह से अगर आय प्राप्त हो रही है जो सरकार के द्वारा निश्चित की गई है किसी गरीब परिवार को देने के लिए, तो महिलाओं को ये आय प्राप्त हो ये सुनिश्चित किया जाए। तो इस आधार पर हम कुछ हद तक ये जो मांग है उसको एक तरह से पूरा कर सकते हैं। भारत में अगर हम देखें तो जो भी घरों में काम करती हैं महिलाएं, उनको लेकर एक तरह से एक बड़ा आंदोलन चल रहा है कि उनके अधिकार संरक्षित किए जाएं। इसमें अगर हम देखें तो वो मांग कर रहे हैं कि जो कार्य की शर्तें उनको एक तरह से विनियमित किया जाए, न्यूनतम मजदूरी की एक गारंटी दी जाए और श्रमिकों की स्थिति और जो अधिकार है उनकी रक्षा करने के लिए भी सरकार के द्वारा कोई संस्था या कोई संगठन बनाया जाए। तो घरेलू काम करने वाली जो महिलाएं हैं उनके अधिकारों को लेकर भी एक तरह से बात की जा रही है। घरेलू कार्य के लिए जो भी भुगतान मिलता है वो सामान्य रूप से जो श्रमिकों को मिलता है डेली बेसिस पर, यानी जो हम न्यूनतम मजदूरी की बात करते हैं उसके साथ नहीं जुड़ा हुआ है, तो हमें उसको जोड़ने की एक आवश्यकता है। तो इस तरह का एक आंदोलन अभी चल रहा है और सरकार इस पर जल्दी कोई बड़ा सुधार भी कर सकती है। तमिलनाडु में अगर हम देखें तो इस तरह के जो घरेलू कार्य करने वाली महिलाएं हैं उनकी तरफ से जो मांग है वो सेपरेट रूप से अलग में है। उनका ये मानना है कि एक घंटे की जो न्यूनतम मजदूरी निर्धारित की जाए, साप्ताहिक छुट्टी, वार्षिक बोनस और कार्य क्षेत्र में उनकी शारीरिक स्वायत्तता, यानी शारीरिक उनका जो शोषण एक तरह से होने की संभावना रहती है उसके खिलाफ भी उनको एक तरह से सुरक्षा प्रदान की जाए। तो ये तमिलनाडु में विशेष रूप से जो घरेलू कार्य करने वाली महिलाएं हैं उनकी सुरक्षा के लिए, उनके अधिकारों के लिए इस तरह की मांग रखी गई है। इसको भारत स्तर पर हम देखें तो इस तरह की मांग को एक तरह से लागू किया जा सकता है और घरेलू कार्य करने वाली जो महिलाएं हैं उनके अधिकारों को संरक्षित किया जा सकता है। गृह कार्य को जो मौद्रीकरण की बात एमएनएम पार्टी ने तमिलनाडु में की है, इसको सभी पार्टियां एक तरह से स्वीकार करके आगे बढ़ा सकती हैं, क्योंकि ऐसा होने पर जो गृह कार्य है उसको पहचान और मौद्रीकरण प्राप्त होगा। तो ये कहीं ना कहीं कुछ आमदनी उनको देने के लिए आगे किसी तरह की योजना के रूप में जरूर हो सकता है। और साथ-साथ घरों में कार्य करने वाली जो महिलाएं हैं जो अभी उतना अच्छा वेतन नहीं पाती हैं, उनको अच्छा वेतन मिलने की एक संभावनाएं भी एक कानूनी रूप में दिखती हैं। तो इस तरह की प्रक्रियाएं बड़े पैमाने पर महिलाओं को लाभ पहुंचाएंगी। घरेलू काम करने वाली जो महिलाएं हैं उनको एक मजबूत रूप में माना जाए कि वो भी अर्थव्यवस्था में एक तरह से योगदान कर रही हैं, वो चाहे स्वैच्छिक रूप में अपने घर का कार्य करना हो या कहीं पर किसी दूसरे के यहाँ गृह कार्य करके उनके द्वारा कुछ आय अर्जित की जा रही है।
घरेलू काम करने वाली महिलाओं की हम बात करें या अन्य महिलाएँ जो गृह कार्य घर में कर रही हैं, किसी भी तरह से अगर उन्हें आय एक तरह से निश्चित की जाती है तो वो उनके सामाजिक और आर्थिक एक उत्थान पर मदद करेगी। और ध्यान रखें, महिलाओं को अगर हम आगे बढ़ाते हैं तो एक पूरे परिवार को आगे बढ़ाने में मदद मिलती है। तो खास तौर पर शिक्षा, स्वास्थ्य, इस तरह की जो स्थितियाँ हैं उनमें अगर आर्थिक रूप से महिलाएँ सबल हैं तो उसमें मजबूती देखी गई है और यह अनुसंधान से सामने आया है। तो इस तरह के प्रयासों को सरकार को आगे बढ़ाने की भविष्य में आवश्यकता है। इसी चर्चा के आधार पर एक मेंस का क्वेश्चन लिखिएगा। गृहिणियों द्वारा घरों में किए जाने वाले कार्य को पहचान मिलने तथा उसका मौद्रीकरण होने पर यह महिला सशक्तिकरण की दिशा में एक बड़ा दूरगामी प्रभाव डालने वाला निर्णय होगा। तो यहाँ आपको दोनों को बताना है, जो गृह कार्य करने वाली स्वैच्छिक रूप से महिलाएँ हैं और जो घरों में काम करती हैं आय करने के लिए, उन दोनों को अधिकारों को एक तरह से संरक्षण मिलेगा। आर्थिक रूप से वो सबल होंगी और कहीं ना कहीं सामाजिक रूप से उनका जो एक तरह से महत्व है वो बढ़ेगा। तो ये एक सामाजिक परिवर्तन को भी कहीं ना कहीं इंगित करता है। तो इस रूप में आप अपने क्वेश्चन को लिखने का प्रयास कीजिएगा। तमिलनाडु में जो घरेलू कार्य करने वाली महिलाएँ, उनके जो अधिकार की मांग की जा रही है, या आमतौर पर जो घरेलू काम करने वाली महिलाएँ उनके अधिकारों को लेकर जो संरक्षण की बात चल रही है, उनको भी यहाँ आप बता सकते हैं, क्योंकि ये स्थिति एक तरह से उनके अधिकारों के संरक्षण को भी अप्रत्यक्ष रूप से दिखाता है। हमने नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। ये पेज नंबर सिक्स के पार्ट पर जीएस पेपर थर्ड इकोनॉमी से संबंधित है और यहाँ पर आर्टिकल के माध्यम से ये कहा गया है कि जो गिग अर्थव्यवस्था है, जो गिग कर्मचारी हैं, उनको एक तरह से सही रूप में अगर व्यवस्थित किया जाए और गिग अर्थव्यवस्था को सरकार के द्वारा एक मजबूती से आगे बढ़ाने का प्रयास किया जाए तो शहरी क्षेत्र में जो बेरोजगारी है उसको एक तरह से कम करने में मदद मिलेगी। देखिए, गिग अर्थव्यवस्था या गिग कर्मचारी जो उसमें संबंधित हैं उनका सिंपल सा मतलब है कि उनके द्वारा एक तरह से नॉन परमानेंट यानी अस्थायी रूप से एक तरह से जब कहीं पर काम किया जाता है, यानी एक तरह से उनका जो कार्य है वो वहाँ पर परमानेंट पार्ट पर नहीं है, तो वो अपने जो जॉब है उनको शिफ्ट आसानी से कर पाते हैं। इसी के साथ साथ अलग-अलग तरह के ऐप या जो टेक्नोलॉजिकल प्लेटफॉर्म है उनके आधार पर जो भी एक तरह से कार्य है वो भी एक तरह से गिग कर्मचारियों में आते हैं। जहाँ तक सामाजिक सुरक्षा की बात करें तो क्योंकि ये स्थायी कर्मचारी के रूप में नहीं है तो इनको बहुत ज़्यादा सामाजिक सुरक्षा के उपाय नहीं है। इसीलिए जो हमारे यहाँ सामाजिक सुरक्षा का नया जो संहिता आई हुई है उसमें गिग कर्मचारियों को भी शामिल किया गया है। तो आप कह सकते हैं कि अभी एक तरह से अपने रोजगार को तेजी से वो बदल सकते हैं, टेक्नोलॉजी प्लेटफॉर्म में काम करते हैं और वेतन की एक तरह से बात करें तो सामान्य रूप से जितने समय वो काम करते हैं अन्य किसी रोजगार की तुलना में यहाँ पर उनको वेतन ज़्यादा मिलता है। तो ये एक तरह से गिग कर्मचारियों की स्थिति है। जितने भी रेंटल पर हम व्हीकल्स लेते हैं, जैसे ऊबर की बात करें, ओला की बात करें, तो इस तरह के जितने भी ऐप हैं वो काम करने वाले जो कर्मचारी हैं वो गिग कर्मचारी हैं। या फूड सप्लाई की अगर हम बात करें तो सामान्य तौर पर अगर हम जोमेटो, स्विगी इनकी बात करें तो यहाँ पर भी कर्मचारी जो काम कर रहे हैं वो गिग अर्थव्यवस्था का एक तरह से भाग है। या फ्रीलांसर जो काम कर रहे हैं एजुकेशन के जो प्लेटफॉर्म है वहां पर फ्रीलांसर या अप्रत्यक्ष रूप से जो इस तरह से योगदान दे रहे हैं उनको भी हम गिग अर्थव्यवस्था के पार्ट पर एक तरह से डाल सकते हैं। तो गिग अर्थव्यवस्था का जो बढ़ता स्वरूप है शहरी क्षेत्र में, उसको माना जा रहा है कि शहरी क्षेत्र की बेरोजगारी के लिए एक यहाँ पर उपाय हो सकता है। तो इसी संदर्भ में हमारी चर्चा है। बेरोजगारी के आंकड़ों को अगर हम देखें तो नवंबर से दिसंबर के बीच में लगभग तीन परसेंट से ज्यादा की वृद्धि हुई है। ग्रामीण भारत में अगर हम देखें तो ग्रामीण भारत में जो श्रमिक शहरी क्षेत्र से वापस पहुंचे थे उनको मनरेगा में एक तरह से बड़े पैमाने पर जो काम मिल रहा है उसके माध्यम से कुछ सहायता जरूर मिली है। मनरेगा में देखा गया है कि जो कार्य दिवस हैं उनकी संख्या में दो प्रतिशत की वृद्धि हुई है। यानी जो प्रवासी मजदूर ग्रामीण क्षेत्रों में पहुंचे हैं शहरी क्षेत्रों से, उन्होंने मनरेगा में बड़े पैमाने पर कार्य की एक तरह से मांग की है। तो कार्य दिवस की संख्या इसीलिए बड़े पैमाने पर बढ़ी है। मनरेगा पर ग्रामीण क्षेत्र में जो निर्भरता है वो बढ़ती गई है। और अगर हम आंकड़े देखें तो नवंबर के महीने तक जितना ग्रामीण विकास मंत्रालय को मनरेगा के लिए पैसा दिया गया था, यानी छियासी हजार चार सौ करोड़ रुपए, इसका नब्बे परसेंट खर्च किया जा चुका है। और अभी भी आंकड़े ये कहते हैं कि तेरह परसेंट जो डिमांड है उसको हम पूरा नहीं कर पा रहे हैं। तो लगभग पिछहत्तर मिलियन जो परिवार है उनके द्वारा एक तरह से मांग की जा रही है रोजगार की ग्रामीण क्षेत्र में। मनरेगा भी पूर्ण रूप से सहायक नहीं हो पा रहा है क्योंकि जितना आवश्यकता है उतना संसाधन भी मनरेगा में पर्याप्त नहीं है। तो ये स्थिति दिखा रही है कि कहीं ना कहीं जो गारंटी वाले रोजगार है सरकारी योजनाओं में, उनकी एक तरह से जो डिमांड है वो बढ़ी है। तो ग्रामीण क्षेत्र में मनरेगा की स्थिति तो अच्छी है, लेकिन शहरी क्षेत्र में अगर हम देखें तो कारोबार जो बंद हुए हैं, लाखों की संख्या में जो श्रमिक एक तरह से काम से हटे हैं, उनके लिए समस्याएं बढ़ी हैं क्योंकि मनरेगा जैसी कोई योजना शहरी क्षेत्र में नहीं है। तो ऐसी स्थिति में जो गिग अर्थव्यवस्था है वो रोजगार का एक बड़े स्रोत के रूप में माना जा रहा है। तो शहरी क्षेत्र की बेरोजगारी के लिए गिग अर्थव्यवस्था को एक प्रमुख रूप में आधार देखा जा रहा है। अब यहाँ पर अगर हम देखें जो भी डिजिटल प्लेटफॉर्म है उनमें एक अध्ययन किया गया है कि जो भी गिग कर्मचारी कार्य कर रहे हैं तो वहां पर ग्यारह अलग-अलग जो डिजिटल प्लेटफॉर्म है उनका मूल्यांकन किया गया है और पांच आधारों पर किया गया है। फेयर पे, यानी जितना काम कर रहे हैं उसके अनुसार उनको वेतन दिया गया है कि नहीं दिया गया। दूसरा देखें फेयर कंडीशन, काम करने की जो स्थिति है वो सामान्य रूप से जैसी होनी चाहिए उस हिसाब से अच्छी है। फेयर कॉन्ट्रैक्ट, यानी जो भी एक तरह से कॉन्ट्रैक्ट किया गया है वो सही रूप में लागू किया गया है। फेयर मैनेजमेंट, प्रबंधन सही रूप में है, या फेयर रिप्रेजेंटेशन, यानी अगर मान लीजिए किसी तरह की समस्या श्रमिक को है तो वो मैनेजमेंट या प्रबंधन को अपनी बात पहुंचा पाए। तो इन पांच पैमानों पर जब एक तरह से देखा गया तो केवल दो फर्म थी, अर्बन कंपनी और फ्लिपकार्ट, जहां पर स्कोर जो दस लिया गया अधिकतम सा, उसमें उन्होंने पांच अंक प्राप्त किए।
और सात कंपनियां ऐसी थी जो दो या इससे कम अंक उन्होंने प्राप्त किया। तो 11 कंपनियों में केवल दो हैं जो पांच के अंक को प्राप्त कर पाई दस में से। तो ये दिखाता है कि कहीं ना कहीं जितना काम किया गया उतना वेतन देना या कार्य करने की स्थितियां या कॉन्ट्रैक्ट या प्रबंधन, गिग कर्मचारी जो डिजिटल प्लेटफॉर्म पर काम कर रहे हैं उनको उनके अधिकारों को एक तरह संरक्षित करना, तो ये स्थितियां बहुत अच्छी नहीं है। तो ये दिखाता है कि गिग अर्थव्यवस्था में संभावनाएं बहुत हैं, लेकिन जो श्रमिक हैं उनके अधिकारों का संरक्षण उच्चतम स्तर तक नहीं है। तो ये हमें एक तरह से देखने की जरूरत है। और रैंकिंग में नीचे की अगर हम बात करें तो भारत के चार सबसे बड़े जो प्लेटफॉर्म डिजिटल हैं वो यहाँ पर रैंकिंग में सबसे नीचे हैं, जिसमें उबर, ओला, स्विगी और जोमेटो शामिल हैं। तो ये दिखाता है कि गिग अर्थव्यवस्था में संभावनाएं जरूर हैं, लेकिन वहां पर जिस तरह की स्थितियां हैं उसको बदलने की जरूरत है। यानी क्वालिटी या गुणवत्ता है उसके स्तर को डिजिटल प्लेटफॉर्म में बढ़ाने की जरूरत है, तभी गिग अर्थव्यवस्था में हम एक तरह से जो बेरोजगार हैं उनको शहरी क्षेत्र में रोजगार उपलब्ध करा पाएंगे। तो इसके लिए हमें कहीं ना कहीं कार्य करने की आवश्यकता है। पहली जो आवश्यकता है वो है गिग कर्मियों के मूल्यांकन की, यानी कितने इसमें कर्मचारी कार्य कर रहे हैं, कितनी संभावनाएं और हैं। तो ये सारी स्थितियां एक तरह से अगर हम देखेंगे तो हम सही अनुमान लगा सकते हैं कि शहरी क्षेत्र में ये कितने रोजगार उपलब्ध करा सकते हैं। गिग कर्मियों को विनियमित करना, इनके लिए एक तरह का एक रेगुलेटरी, एक विनियमित संस्था सरकार के द्वारा बने जो उनको नियंत्रित करे। तो अगर ऐसा हो पाएगा तो गिग अर्थव्यवस्था में हम बड़ी संख्या में जो बेरोजगार हैं उनको शहरी अर्थव्यवस्था में रोजगार के लिए प्रेरित कर पाएंगे। और तीसरा, प्रमुख सरकारी योजनाएं अगर गिग प्लेटफॉर्म के साथ में जुड़ती हैं तो उनको आगे बढ़ाने में और रोजगार के नए अवसर उत्पन्न करने में एक तरह से मदद मिलेगी। पीएम स्वनिधि योजना की बात करें तो पीएम स्ट्रीट वेंडर आत्मनिर्भर निधि, इस योजना के माध्यम से जो स्ट्रीट वेंडर्स हैं उनको एक तरह से एक पूंजीगत मदद उपलब्ध कराई जाएगी अपना कार्य शुरू करने के लिए। तो स्ट्रीट वेंडर्स की मदद के लिए जो पीएम स्वनिधि योजना है, इसमें स्विगी जो डिजिटल प्लेटफॉर्म है, जो फूड सप्लाई एक तरह से करने का एक ऐप है, उसने अपने आप को शामिल किया है और इसने एक तरह से एक महीने के अंदर छत्तीस हजार स्ट्रीट फूड वेंडर को अपने प्लेटफॉर्म पर शामिल किया है। तो उनको एक तरह से सुनिश्चित आय का एक साधन वो उपलब्ध करा रहे हैं। इसी के साथ साथ यह भी ध्यान रखा गया है कि जो भी स्ट्रीट वेंडर स्विगी से जुड़ेंगे वो खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण यानी एफएसएसएआई उनके द्वारा पंजीकृत और प्रमाणित हों। तो इस रूप में कहीं ना कहीं जो स्ट्रीट वेंडर हैं उनको सरकार की पीएम स्वनिधि योजना से मदद मिल रही है, किसके माध्यम से? स्विगी के माध्यम से। तो इस तरह का जो प्रयोग है वो सरकार की प्रमुख योजनाओं को गिग प्लेटफॉर्म के साथ जोड़कर सफल रूप में आगे बढ़ाया जा सकता है। तो गुणवत्ता के जो मानक है, क्वालिटी स्टैंडर्ड, वो तो स्वैच्छिक रूप में पालन होगा ही होगा और रोजगार का सृजन भी एक तरह से होगा, क्योंकि स्ट्रीट वेंडर जो खाना सप्लाई करते हैं उनमें गुणवत्ता अच्छी है या नहीं है ये अभी तक निर्धारित नहीं था। लेकिन अगर स्ट्रीट वेंडर स्विगी के साथ जुड़ेंगे तो एफएसएसएआई उनको मानक एक तरह से देगा। इसके माध्यम से गुणवत्ता तो बनाई जा रही है, साथ साथ रोजगार का जो सृजन है वो भी एक तरह से मजबूत हो रहा है। तो इस तरह का प्रयोग अन्य सरकारी योजनाओं के साथ में भी गिग प्लेटफॉर्म को जोड़कर किया जा सकता है। गिग प्लेटफॉर्म की अगर हम बात करें तो वो जो भी स्टैंडर्ड बनाए गए हैं, मानदंड, उनका पालन करने और जो भी कर्मचारी हैं, जो भी कार्य करने वाले लोग हैं उनकी कंपनी में, उनको मुआवजा देने के जो मानक हैं उनका पालन करने की मजबूरी होगी, क्योंकि उनका उद्देश्य क्या है, उनका उद्देश्य होगा सरकारी समर्थन प्राप्त करना। तो सरकारी योजनाओं में गिग प्लेटफॉर्म तभी जुड़ पाएंगे जब जो भी कर्मचारी हैं उनको किसी तरह का मुआवजा या जो भी सरकारी मानदंड है, डेली बेसिस पर जो एक तरह से न्यूनतम मजदूरी वाली स्थिति है, ये सारी स्थितियां अगर वो पूरा कर पाएंगे तो वो सरकार के साथ योजनाओं में जुड़ेंगे। जो भी भारत में श्रमिकों के लिए एक जो मानक है उनको गिग प्लेटफॉर्म पालन करने के लिए विवश होंगे अगर वो सरकारी योजनाओं में एक तरह से जुड़ते हैं। तो दोनों तरफ से लाभ है, एक रोजगार सृजन तो होगा ही, जो सरकारी मानक हैं वो गिग अर्थव्यवस्था में भी पालन किए जाएंगे, क्योंकि अभी गिग अर्थव्यवस्था में इस तरह के नियम का पालन इतने बड़े पैमाने पर नहीं किया जाता है। तो दोनों रूप में एक तरह से मदद मिलेगी। अगर हम मनरेगा जैसी एक शहरी रोजगार गारंटी योजना की बात करें तो अगर हम दैनिक आधार पर तीन सौ रुपए का वेतन भी देते हैं तो माना जा रहा है कि लगभग एक लाख करोड़ रुपए की लागत आएगी। तो ये इतना आसान नहीं है। तो इस तरह की योजना ला पाना बहुत सरकार के लिए वर्तमान स्थिति में संभव नहीं है। इसीलिए गिग प्लेटफॉर्म का उपयोग करके इस तरह से शहरी क्षेत्र में रोजगार बड़े पैमाने पर बढ़ाए जा सकते हैं। तो जब भी इस तरह के प्लेटफॉर्म के साथ में सहयोग सरकार बढ़ाएगी तो ये लागत को एक तरह से तो कम करेगा करेगा, उसी के साथ साथ ये जो गिग फर्म है उनको राज्यों के साथ सहयोग करने के लिए अधिक संभावना को भी भविष्य के लिए बढ़ाएगा। तो प्रमुख रूप से अगर हम देखें तो एक तरह से हम कर क्या सकते हैं, तो हमें मूल्यांकन करना है गिग अर्थव्यवस्था का, उनसे सहयोग लेना है और साथ साथ उनको विनियमित करना है। तो सरकारी जो तंत्र है उसके माध्यम से उनको नियम कानून में बांधना, जो भी उनसे सहयोग प्राप्त करना और साथ साथ जो भी मानक है उनका पालन गिग अर्थव्यवस्था में कराना। इससे गिग अर्थव्यवस्था के जो श्रमिक हैं उनके अधिकारों का भी संरक्षण सुनिश्चित होगा। और मूल्यांकन के माध्यम से जो भी गिग अर्थव्यवस्था में संभावनाएं हैं, जो वर्तमान में काम करने वाले कर्मचारियों की संख्या है, ये सारा अनुमान लगाकर हम भविष्य के लिए शहरी क्षेत्र में गिग अर्थव्यवस्था में रोजगार की संभावनाओं को प्रबल कर सकते हैं। इसी चर्चा के आधार पर मेंस का क्वेश्चन आप लिखिएगा, गिग अर्थव्यवस्था में सरकारी सहयोग बढ़ने से शहरी रोजगार को बढ़ने में मदद के साथ गिग अर्थव्यवस्था को विनियमित करने में भी सहायक होगा। उपरोक्त कथन की समीक्षा करें। देखिए, अगर गिग प्लेटफॉर्म सरकार के साथ जुड़ेंगे, आप जैसे स्विगी का एग्जाम्पल दे सकते हैं जो पीएम स्वनिधि योजना में जुड़ा है, तो छत्तीस हजार एक तरह से जो स्ट्रीट वेंडर है उनको एक निश्चित आय कहीं ना कहीं प्राप्त हो पाएगी। इसी के साथ साथ जो नियम कानून मानक बने हैं उनको गिग अर्थव्यवस्था के जो गिग प्लेटफॉर्म है वो भी पालन करेंगे। तो रोजगार सृजन भी है, उसी के साथ साथ जो मानक हैं उनको भी मजबूत करने में सरकार को मदद मिलेगी। तो इस रूप में अपने आंसर को आप लिखने का एक प्रयास यहाँ पर करेंगे जो हमने चर्चा किया है।
हम अपनी अगली न्यूज़ पर आते हैं और पेज नंबर सिक्स के पार्ट पर जीएस पेपर टू में पॉलिटी से संबंधित है। और यहाँ पर एक तरह से गवर्नर, राज्यपाल के जो भी एक तरह से अधिकार हैं, राज्यपाल के द्वारा जो शक्तियों का उपयोग किया जा रहा है, उनके संबंध में यहाँ पर एक आर्टिकल में चर्चा की गई है। और यहाँ पर बताया गया है कि वर्तमान स्थिति में राज्यपाल एक तरह से केंद्र सरकार के प्रतिनिधि के रूप में जब राज्यों में कार्य कर रहे हैं तो वो पूर्ण रूप से स्वतंत्र रूप से कार्य न करके जिस पार्टी से या जिस सत्ताधारी दल से उनका संबंध रहा है उसके साथ में एक तरह से नीतियों में एक सहयोग करते हुए दिख रहे हैं। और ये कहीं ना कहीं जो हमारा संघवाद है उसके लिए या हमारा जो लोकतंत्र का पार्ट है उसके लिए बहुत अच्छे साइन नहीं माने जा रहे हैं। तो इसी संदर्भ में हमारे यहाँ आर्टिकल में चर्चा की गई है। खासतौर पे अगर हम देखें तो केरल के जो राज्यपाल हैं या राजस्थान के राज्यपाल की तरफ या पश्चिम बंगाल के राज्यपाल की तरफ से कुछ जो कार्य हुए हैं उनके प्रकाश में एक तरह से इस आर्टिकल में यहाँ पर चर्चा की गई है। तो वर्तमान में अगर हम विवाद की स्थिति देखें तो प्रमुख रूप से पिछले अगर हम दो तीन साल में विवाद देखें तो राज्यपालों के साथ में जो विवाद जुड़ा है वो मुख्यमंत्री को चुनने के संदर्भ में, यानी सबसे बड़ा जो राजनीतिक दल है किसी भी राज्य में जब चुनाव होते हैं तो सामान्यतः उसी को एक तरह से सरकार बनाने के लिए आमंत्रित किया जाता है। लेकिन कई बार इस परंपरा को नहीं पालन किया गया है और गठबंधन है उनको एक तरह से सरकार बनाने के लिए आमंत्रित किया गया है। तो मुख्यमंत्री चुनने की जो प्रक्रिया है उसमें कुछ समस्याएं एक तरह से दिखी हैं। विधायी बहुमत साबित करने के लिए समय निर्धारित करना, तो कुछ स्थितियों में राज्यपाल कहीं पर बहुत कम समय देते हैं और कहीं पर बहुत लंबा समय दे देते हैं। तो ऐसी स्थिति में जब लंबा समय दिया जाता है बहुमत साबित करने के लिए तो वहां पर एक तरह से जो भी विधायक हैं उनकी खरीद फरोख्त होने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं, जिसे हॉर्स ट्रेडिंग एक तरह से कहा जाता है। तो ये स्थितियां दिखाती हैं कि कहीं ना कहीं राज्यपाल के जब निर्णय होते हैं तो वो कहीं ना कहीं पूर्वाग्रह से ग्रसित हैं। तो ये स्थिति कुछ केसेस में देखी गई है। तीसरा देखें, दिन प्रतिदिन के प्रशासन के बारे में जानकारी की मांग करना। तो रेगुलर बेसिस पर अगर राज्यपाल इस तरह से लगातार प्रशासनिक दखल करते रहते हैं तो ये भी प्रशासनिक ढांचे को कहीं ना कहीं कमजोर करता है राज्यों में। एक चौथी स्थिति देखें तो बहुत से ऐसे बिल हैं जिनको राज्यपाल के द्वारा राष्ट्रपति तक एक तरह से भेज दिया जाता है, उन पर मंजूरी नहीं दी जाती है, या लंबे समय तक जो बिल हैं वो राज्यपाल के द्वारा अपने पास रखे जाते हैं। तो ये एक तरह से क्या है कि जो भी वहां पर सरकार है राज्य में और जो राज्यपाल है उनके बीच में संबंधों को खराब करती है। प्रतिकूल टिप्पणी करना, किसी भी राज्य में जो शासन चल रहा है उसके खिलाफ प्रतिकूल टिप्पणी करना, जैसा पश्चिम बंगाल में इस तरह के कई केसेस हुए हैं। तो ये दिखाता है कि कहीं ना कहीं राज्यपाल के जो वर्तमान के निर्णय आ रहे हैं उन पर एक तरह से स्थिति संघवाद या लोकतंत्र के बिल्कुल विरोध में जाती है। राज्य सरकारों की जो विशेष नीतियां हैं या राज्य में जो विश्वविद्यालय हैं वहां पर जो भी एक तरह से काम हो रहे हैं उन सब में भी राज्यपाल की तरफ से अगर एक दखल दिया जाता है तो ये दिखाता है कि राज्य में जो राज्यपाल और जो वहाँ पर सरकार सत्ता में है, उनके बीच में एक तरह से संबंध बहुत अच्छे नहीं है। तो ऐसी स्थिति में कहने का राज्यपाल का जो पूरा पद है वो कहीं ना कहीं एक प्रश्न के दायरे में आ जाता है। भारत में अगर हम देखें तो हमारी संघीय लोकतांत्रिक व्यवस्था में राज्यपाल की भूमिका को समझने और केंद्र राज्य संबंधों को मजबूत करने के लिए तरह तरह से कमेटीज या अलग अलग तरह से उपाय कुछ समितियों के द्वारा सुझाए गए हैं। और इस प्रक्रिया में अगर हम देखें तो 1968 का जो प्रशासनिक सुधार आयोग है, 1969 की राजमन्नार समिति की जो रिपोर्ट है, 71 की राज्यपालों की जो समिति है, 1983 में बेंगलोर का जो सेमिनार था जिसमें विशेषज्ञों ने कुछ सुझाव दिए, या अगर 1988 में सरकारी आयोग की कुछ सिफारिशों को देखें तो ये कुछ इस तरह की सिफारिशें हैं जो एक तरह से जो केंद्र राज्य संबंध है उनकी मजबूती को दिखाते हैं और उनके लिए सिफारिशें दी गई हैं। खासतौर पर राज्यपाल की जो भूमिका है उनको समझने के लिए इन समितियों की तरफ से काफी सिफारिशें दी गई हैं। इन सभी समितियों में जो भी सुझाव दिए गए हैं तो प्रमुख एक तरह से जो कारण माना गया है कि राज्यपाल की स्थिति एक तरह से जहाँ पर कुछ सुधार करने की जरूरत है, तो कारण यह है कि राज्यपाल जब भी किसी भी राज्य में कार्य कर रहे होते हैं तो जो भी केंद्र में पार्टी सत्ता में है उसके प्रतिनिधि के रूप में ज्यादा काम करते हैं, बजाय एक स्वतंत्र रूप में राज्यपाल के रूप में। तो राज्य में जिस पार्टी से वो संबंधित है उस पार्टी की सरकार स्थापित करने के लिए जो भी सरकार है उसको अस्थिर करने का प्रयास करना या अन्य तरह की जो स्थितियां हैं वो लगातार बनती रही हैं। तो ये प्रमुख समस्या के रूप में एक तरह से देखा गया है। केंद्र के एक प्रतिनिधि के रूप में राज्यपाल की जो छवि है वो बहुत मजबूत नहीं रही है और ये जितनी भी समितियां हैं सभी ने अपनी सिफारिशों में इस बात को बताया है और इसे सुधार करने की जरूरत है अगर हम अपने संघवाद और लोकतंत्र को एक तरह से मजबूत करना चाहते हैं। राज्यपाल की जब हम बात करते हैं तो उनकी स्थिति को मजबूत करने के लिए अलग-अलग समितियों या आयोगों के द्वारा जो सिफारिशें की गई हैं उनमें देखें तो प्रमुख रूप से कुछ सिफारिशें जिनको लागू करके हम राज्यपाल की स्थिति को एक स्वतंत्र रूप में बना सकते हैं, यानी वो बिहेव करें तो न्यूट्रल रहें, किसी भी तरह से किसी भी प्रभाव में या पूर्वाग्रह में आकर अपने किसी तरह के निर्णय न लें। पहला है कि उनका जो कार्यकाल वो निश्चित किया जाए। राज्यपाल जब कहीं नियुक्त किया जाता है तो वो एक तरह से केंद्र सरकार पर निर्भर रहता है, तो उसका अगर कार्यकाल पाँच साल या किसी एक समय सीमा के अंदर बांध दिया जाएगा तो अगर कार्यकाल की एक उसे स्वतंत्रता मिल जाती है तो कहीं ना कहीं कार्य करने में भी वो अपनी पार्टी लाइन से हटकर निर्णय ले सकता है। तो ये पहला उपाय किया जा सकता है। जब भी किसी राज्यपाल को नियुक्त किया जाए तो संबंधित राज्य का जो मुख्यमंत्री उससे भी परामर्श किया जाए। अगर ऐसी स्थिति होगी तो जो व्यक्ति राज्यपाल के रूप में आएगा वो राज्य की जो उस समय की सरकार है उसके साथ में एक सही रूप में संबंध आगे बढ़ाकर सुचारू रूप से शासन में मदद कर सकता है। तीसरा, राज्यपाल की जो नियुक्ति है वो एक पैनल के माध्यम से तैयार की जाए, यानी केंद्र सरकार अपनी तरफ से निर्धारित करके राज्यपाल नियुक्त न करे, एक पैनल राज्यपाल को निर्धारित करने के लिए बनाया जाए जो किसी भी राज्य में राज्यपाल की नियुक्ति के लिए अपने सुझाव देगा। एक और सुझाव जो राज्यपाल की नियुक्ति के लिए दिया जाता है कि केंद्र सरकार की जगह पर राज्य की जो विधायिका है उसका एक तरह से रोल होना चाहिए राज्यपाल की नियुक्ति में।
और साथ साथ जो अंतर्राज्यीय परिषद है यानी जो इंटर स्टेट काउंसिल है उसका योगदान होना चाहिए। तो इन संस्थाओं के माध्यम से राज्यपाल की नियुक्ति होनी चाहिए, न कि केंद्र सरकार की तरफ से। इन सुझावों के माध्यम से राज्यपाल को एक स्वतंत्र संस्था के रूप में स्थापित करने में राज्यों में मदद मिलेगी। राज्यपाल अगर स्वतंत्र रूप से कार्य नहीं करता है और पूर्वाग्रह से ग्रसित होकर कार्य करता है तो ऐसी स्थिति में केंद्र राज्य के जो संबंध हैं उनमें कहीं ना कहीं गिरावट आने की संभावनाएं दिखती हैं। जैसा अगर हम देखें केरल चाहे राजस्थान की बात करें या पश्चिम बंगाल, वहां पर जो भी राज्यपाल के निर्णय रहे हैं उनके आधार पर इस तरह के निष्कर्ष निकल रहे हैं। तो इसको जल्द एक तरह से सुधार करने की आवश्यकता है, अन्यथा राज्यपाल का जो पद है उसकी जो गरिमा है उस पर बड़े सवाल एक तरह से भविष्य में और ज्यादा उठ सकते हैं। अगले आर्टिकल पर आते हैं, पेज नंबर सेवन के पार्ट पर जीएस पेपर थर्ड में इकोनॉमी से संबंधित है, एम्ब्रेसिंग एनर्जी एफिशिएंसी। भविष्य में हमारी ऊर्जा की जो आवश्यकता है वो बढ़नी है, क्योंकि भारत एक तेजी से बढ़ने वाली अर्थव्यवस्था है। तो जैसे जैसे हमारे यहाँ शहरीकरण और तेजी से बढ़ेगा, ऊर्जा की जो डिमांड है वो बढ़ेगी। तो ऐसी स्थिति में पर्यावरणीय संतुलन भी बना रहे और ऊर्जा की आवश्यकता भी पूरी हो पाए, इसके लिए आवश्यक है कि ऊर्जा दक्षता यानी एनर्जी एफिशिएंसी इसको मजबूत रूप में हम आगे बढ़ाएं। तो इसी संदर्भ में हमारे आर्टिकल में चर्चा की गई है। अगर हम देखें तो बिजली उपभोक्ता के अधिकार नियम 2020 जारी किए गए हैं। इसमें जो बिजली वितरण कंपनियां यानी जो डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज है डिस्कॉम, इनके लिए एक तरह से कहा गया कुछ मानक के आधार पर वो अब कार्य करेंगी। उपभोक्ता को अगर बिजली आपूर्ति में किसी भी तरह के मानक का उल्लंघन होता है तो उसकी क्षतिपूर्ति भी कंपनी को देना होगा। अब जो डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज हैं उनको ज्यादा उत्तरदायी बनाया जा रहा है। अब यहाँ ध्यान देने की जरूरत है कि भारत में जो राज्यों में बिजली वितरण कंपनियां हैं उनकी वित्तीय स्थिति बहुत अच्छी नहीं है। तो ऐसी स्थिति में वो इस तरह के जो नए नियम लाए गए हैं उनका कितना पालन कर पाएंगे, इस पर एक सवालिया निशान लगता है। एक दूसरा पक्ष देखें तो जो वितरण कंपनियां हैं उनको ज्यादा एक तरह से भुगतान नहीं प्राप्त हो पा रहे हैं, क्योंकि भुगतान की दरों में जो कमी आई है उसका सीधा एक तरह से संबंध हम देखें तो उपभोक्ता की बढ़ती हुई खपत, लेकिन उसके बाद वित्तीय स्थिति अच्छी नहीं है, तो वो बिलों का भुगतान समय पर नहीं कर पा रहा है। तो ऐसी स्थिति में डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज को जब बिलों का भुगतान नहीं होगा तो उनकी वित्तीय व्यवस्था अच्छी नहीं होगी। तो वो किस तरह से अगर किसी भी उपभोक्ता को बिजली सही से आपूर्ति नहीं कर पा रहे हैं तो उसके लिए क्षतिपूर्ति दे पाएंगे। तो इस पर एक तरह से हमें विचार करने की आवश्यकता है। और प्रमुख रूप से यहाँ पर जो निष्कर्ष निकलता है कि अगर ऊर्जा दक्षता को अपनाया जाए तो ऊर्जा की जो खपत है उसको कम किया जा सकता है और आपूर्ति को और ज्यादा सुनिश्चित करने का प्रयास किया जा सकता है। क्योंकि ऊर्जा दक्षता का मतलब यही है कि आवश्यकता के अनुसार ऊर्जा का उपयोग करना, ऊर्जा जो भी गलत तरीके से खर्च की जा रही है या ऐसा व्यय हो रहा है जिसका कोई उपयोग नहीं हो रहा है, अगर हम उसको रोक पाएं तो ये एक तरह से ऊर्जा की उपलब्धता को भी मजबूत करेगा। भारत में अगर हम केवल आवासीय बिजली की बात कर लें तो 2030 तक इसमें दोगुनी एक तरह से वृद्धि हो जाएगी। यानी आज जितनी आवासों में बिजली की आवश्यकता है ये दोगुना हो जाएगी 2030 तक। तो हमें बिजली का उत्पादन बढ़ाने की आवश्यकता तो है ही, हमें ऊर्जा दक्षता को भी एक तरह से अपनाना पड़ेगा, जिससे बिजली की खपत जितनी आवश्यकता है उतनी हो पाए और वेस्ट जो हो रहा है वो ज्यादा से ज्यादा रोका जा सके। आवासीय बिजली की जो ये खपत देख रहे हैं कि आप दोगुनी हो रही है 2030 तक, इसका बड़ा कारण क्या है कि अपनी जो भी हमारी आरामदायक आवश्यकताएं घर के लिए हैं उनके लिए हम बिजली के अधिक से अधिक उपकरण खरीद रहे हैं। जैसे अगर हम बात करें एसी की, रेफ्रिजरेटर की बात करें या हम माइक्रोवेव ओवन की बात करें, तो इस तरह के जितने उपकरण हैं वो सब कहीं ना कहीं बिजली की खपत को बढ़ाते हैं। तो इसीलिए आवासीय बिजली की जो खपत है वो बढ़ती हुई दिख रही है। तो ऊर्जा दक्षता को अपनाना समाधान हो सकता है, क्योंकि यह घरेलू ऊर्जा बिलों और डिस्कॉम के जो वित्तीय तनाव है दोनों को कम कर सकता है। क्योंकि देखिए ऊर्जा बिल आपके कम क्यों आएंगे, क्योंकि अगर आप कोई ऐसा रेफ्रिजरेटर यूज कर रहे हैं जो स्टार लेबलिंग वाला, जैसे मान लीजिए आपने फाइव स्टार वाला एक तरह से जो रेफ्रिजरेटर अगर उसको यूज किया है, तो वहां पर क्या है कि बिजली की जो खपत है वो सबसे कम होती है। मान लीजिए आपने सिंगल स्टार वाला यूज किया है तो पांच स्टार की तुलना में सिंगल स्टार में बिजली की खपत ज्यादा होती है। तो आप जितना ज्यादा ऊर्जा दक्षता वाला उपकरण यूज करेंगे आप उतनी ही बिजली की जो खपत है उसको कम कर पाएंगे। तो अगर बिजली की खपत कम होगी तो बिजली की खपत कम होगी तो आपके बिल भी कम आएंगे। तो आप बिल समय पर देने पर एक तरह से जो आपको समस्याएं आती थी उनसे आप बचेंगे। तो समय पर बिल अगर आएगा तो जो वितरण कंपनियां हैं उनको भी संसाधन आसानी से प्राप्त होंगे, तो उनको सुविधाएं बढ़ाने में एक तरह से मदद मिलेंगी। तो ऊर्जा दक्षता का एक दूरगामी परिणाम आप देखेंगे भारत के विद्युत क्षेत्र। इसीलिए ऊर्जा दक्षता को देश की अर्थव्यवस्था के ऊर्जा सुरक्षा के लिए काफी महत्वपूर्ण माना गया है। अगर हम सर्वेक्षण की बात करें जिसे Council on Energy Environment and Water और Initiative for Sustainable Energy Policy इन दोनों के द्वारा कंडक्ट किया गया और इसे कहा जाता है भारत आवासीय ऊर्जा सर्वेक्षण। तो यहां पर हम देखें तो 21 राज्यों में लगभग 15,000 घरों में यह सर्वेक्षण किया गया। इस सर्वेक्षण में यह पाया गया कि 75% एसी और 60% जो हमारे यहाँ फ्रिज या रेफ्रिजरेटर यूज किए जा रहे हैं उनमें किसी भी तरह का स्टार लेवल नहीं है, यानी स्टार लेवल नहीं है यानी उसमें कोई ऊर्जा दक्षता के जो साधन है उनका उपयोग नहीं हुआ है। तो बिजली की खपत क्या हो रही है ज्यादा। तो ये हमें एक तरह से जो स्थिति है उसको बदलने की आवश्यकता है। इसी के साथ साथ देखें कि 90% भारतीयों के घरों में एलईडी लैंप या जो ट्यूब है उनका उपयोग पाया गया। एलईडी आप ध्यान रखें कि सामान्य रूप से इसमें जो ऊर्जा की खपत है वो कम होती है, तो एलईडी जो बल्ब है ये ऊर्जा दक्षता को दिखाते हैं, लेकिन एसी रेफ्रिजरेटर में अभी इसको बहुत ज्यादा बड़े पैमाने पर उपयोग नहीं किया जा रहा है। इसी के साथ साथ अगर हम ऊर्जा कुशल पंखे और टीवी की बात करें, यानी ऐसे पंखे और टीवी जिसमें स्टार लेबलिंग है या जिसमें ऊर्जा दक्षता पहले से ही निर्धारित है, तो इस तरह के जो उपयोग है वो भी बहुत सीमित है।
नब्बे परसेंट जो घर है वहां पर पंखों का उपयोग किया जाता है और केवल तीन परसेंट है जहां पर ऊर्जा कुशलता या ऊर्जा दक्षता का उपयोग हो रहा है। तो ये भी स्थिति हमें दूर करने की जरूरत है। अगर हम टीवी में देखें तो अभी भी 60 परसेंट टीवी हमारे यहाँ जो उपयोग हो रहे हैं वहां पर ज्यादा ऊर्जा खपत करने वाले सीआरटी यानी कैथोड रे ट्यूब वाले जो मॉडल हैं वो उपयोग किए जाते हैं, यानी जो पुराना टीवी का मॉडल है वो अभी भी हमारे यहाँ 60 परसेंट घरों में उपयोग किया जाता है, जो बिजली की खपत बहुत ज्यादा करता है। तो हमें एक तरह से एलईडी या इस तरह के जो टीवी है उनका प्रचलन भी एक तरह से बढ़ाने की जरूरत है। पंद्रह परसेंट घरों पर यह देखा गया है कि जो भी डेजर्ट कूलर उपयोग किए जा रहे हैं उनमें किसी भी तरह के लेबलिंग का एक तरह से उपयोग नहीं है। तो ये स्थिति भी दिखाती है कि यहाँ ऊर्जा दक्षता नहीं है। इसी के साथ साथ घरों में जो पानी के पंप या जो इंडक्शन के अलग अलग उपकरण यूज किए जा रहे हैं उनमें ऊर्जा दक्षता को अगर बढ़ाया जाए तो इससे भी एक तरह से जो बिजली की खपत है उसको रोका जा सकता है। तो ये जो यहाँ पर सर्वेक्षण आया ये दिखा रहा है कि घरों में अभी भी उपकरणों में बड़े पैमाने पर ऊर्जा दक्षता का उपयोग नहीं किया जा रहा है। उपाय अगर हम देखें क्या कर सकते हैं, तो सबसे पहला उपाय यही है कि जो ऊर्जा कुशल उपकरण है उनकी उपलब्धता और उपयुक्त मूल्य ये करना होगा। आप ऐसे उपकरण जरूर उपलब्ध करा सकते हैं जो ऊर्जा कुशल हों, जैसे मान लीजिए स्टार लेबलिंग है, लेकिन अगर इनके प्राइस बहुत ज़्यादा है तो पब्लिक इसको नहीं खरीदेगी। तो हमें उपलब्धता के साथ साथ उचित मूल्य वो भी एक तरह से देखना पड़ेगा कि जो भी इस तरह से ऊर्जा दक्ष उपकरण है उनमें निश्चित हो। अब एग्जाम्पल आप देखें कि 2009 के बाद से एक स्वैच्छिक लेबलिंग योजना के तहत भारत में जो सीलिंग फैन है उनमें पाँच परसेंट से कम में स्टार रेटिंग होती है, जबकि इसे एक तरह से 2009 के पार्ट से एक स्वैच्छिक आधार पर शुरू किया गया था। तो कारण क्या है कि जो भी एक तरह से स्टार लेबलिंग के साथ जो सीलिंग फैन है उनके दाम ज्यादा हैं, सामान्य रूप से जो परंपरागत अगर सीलिंग फैन की बात करें उनकी, तो यहाँ पर हम देखें कि जो भी सीलिंग फैन एक तरह से ऊर्जा दक्ष हैं और जो परंपरागत सीलिंग फैन है उनकी तुलना में जो दाम है वो क्या है, दोगुना। तो अगर हजार रुपए का पंखा किसी को बाजार में मिल रहा है और ऊर्जा दक्ष अगर दो हजार का है तो जनता हजार रुपए का जो पंखा उसको ही उपयोग करेगी। तो हमें कहीं ना कहीं ऊर्जा दक्ष जो भी उपकरण है उनके मूल्यों को भी बाजार में एक निचले स्तर पर लाना पड़ेगा, तभी पब्लिक बड़े पैमाने पर इसकी खरीद करेगी। जहां तक सीलिंग फैन की बात करें उनमें अनिवार्य रूप से जो लेबलिंग की जा रही है ऊर्जा दक्षता की, ये 2022 से अनिवार्य कर दी जाएगी। अभी क्या है, स्वैच्छिक है 2009 से, 2022 से अनिवार्य हो जाएगी। और ये बात ऊर्जा दक्षता ब्यूरो यानी ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी उसके द्वारा लागू किया जाएगा। तो इस तरह के प्रयास भविष्य में जरूरी हैं। दूसरा अगर हम देखें तो भारत को ऊर्जा दक्षता में मजबूती लाने के लिए राष्ट्रव्यापी उपभोक्ता जागरूकता अभियान की आवश्यकता है। तो हमारे यहाँ केवल चौथाई भारतीय हैं जो ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी के स्टार लेवल के बारे में जानते हैं, यानी अगर वो रेफ्रिजरेटर खरीद रहे हैं या एसी खरीद रहे हैं तो स्टार लेबलिंग के बारे में केवल चौथाई भारतीयों को इंफॉर्मेशन है। तो ये इंफॉर्मेशन हमें बताने की जरूरत है।
महानगर में और टीयर वन जो शहर है वहां पर जागरूकता का स्तर ठीक है, लेकिन छोटे शहर और ग्रामीण स्तर पर स्थिति अच्छी नहीं है, तो वहां हमें मजबूती करने की जरूरत है। तो कोशिश यह होनी चाहिए कि जो भी इस तरह की जागरूकता है उसे हमें विकेंद्रीकृत और उपभोक्ता केंद्रित रणनीति के अनुसार बनाना पड़ेगा। ऊर्जा दक्षता के बारे में जो भी हम जागरूकता फैला रहे हैं, इसमें राज्यों की तरफ से योगदान, जो बिजली वितरण कंपनियां उनकी तरफ से, और जो विक्रेता जो एक तरह से उपकरणों को बेच रहे हैं उन सभी को शामिल करना होगा, तभी एक तरह से व्यापक रूप में जागरूकता लोगों में फैलाई जा सकती है। और तीसरा सबसे महत्वपूर्ण, ऊर्जा दक्षता से बिजली बिल में कमी का सबूत उपभोक्ता तक स्मार्ट मीटर से उपलब्ध कराना, यानी जो स्मार्ट मीटर लगाए जा रहे हैं उनका उपयोग करना और ऊर्जा दक्ष उपकरणों का उपयोग करना, इससे बिजली बिल में कमी आती है। अगर उपभोक्ता को ये सही रूप में पता चलेगा तभी वो इस तरह के जो साधन उन पर जाएगा। तो जागरूकता के साथ साथ एक सही रूप में बिलों में जो कमी आती है वो उपभोक्ता अगर अनुभव करेगा, उसी आधार पर ऊर्जा दक्षता हमारे यहाँ बिजली उपकरणों में बढ़ेगी और भविष्य के लिए ये काफी एक तरह से आवश्यक है। भारत सरकार की तरफ से देखें तो ऊर्जा दक्षता को बढ़ाने के लिए एक बड़ा सफल अभियान चलाया गया था जो उजाला योजना के रूप में था, जिसमें एलईडी बल्बों को एक तरह से जो सामान्य पुराने बल्ब थे जो ज्यादा विद्युत खपत करते थे उनकी जगह पर लाया गया। और इसके कारण अगर आप देखें तो भारत में जो कार्बन उत्सर्जन है उसमें लगभग बयासी मिलियन टन की एक तरह से क्या है कमी हुई। तो ये दिखाता है कि वार्षिक आधार पर हमने बयासी मिलियन टन जो कार्बन उत्सर्जन है उसमें कमी लाई है। और ये कैसे हुआ? उजाला योजना के द्वारा एलईडी बल्बों को प्रचलित करने से। इस तरह की योजना सरकार सफल रूप में चला चुकी है और आगे भी अन्य उपकरणों में भी इस तरह की जो योजनाएं और जो जागरूकता है उसको फैलाने की जरूरत है। तो ऊर्जा कुशल उपकरणों को अगर हम एक तरह से आगे बढ़ाते हैं और इन पर ध्यान केंद्रित करते हैं तो सभी के लिए ट्वेंटी फोर बाई सेवन जो बिजली की आपूर्ति है उसको सुनिश्चित करना एक तरह से आसान होगा, क्योंकि ऊर्जा की जो खपत है वो कम होगी, गुणवत्ता बढ़ेगी। तो ये स्थिति बिजली की सभी को आपूर्ति सुनिश्चित करने में मदद करेगी। आगे हम अपने प्रीलिम्स के कुछ न्यूज देते हैं। तो यहाँ पर एजुकेशन और हेल्थ के सेक्टर में एक पहली यहाँ पर न्यूज है। इस न्यूज में अगर हम देखें तो एनसीईआरटी के द्वारा स्कूल बैग पॉलिसी 2020 जारी की गई है। इसके माध्यम से बच्चों में स्कूल बैग का जो भार है उसको कम करने के लिए एक तरह से क्या उपाय किए जा सकते हैं वो कहे गए हैं, क्योंकि माना जा रहा है कि भारी बैग उपयोग करने से उनके शारीरिक विकास पर एक बड़ा प्रभाव विपरीत रूप में पड़ता है, तो उसको रोकने के लिए यहाँ कुछ उपाय दिए गए हैं। अलग-अलग क्लास के लिए जो बैग का भार है वो एनसीईआरटी ने एक तरह से निर्धारित कर दिया है। और यहाँ पर आप देखें तो क्लास फर्स्ट और सेकंड के लिए देखें तो एक दशमलव छह से दो दशमलव दो किलो तक, अगर हम क्लास थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ की बात करें तो एक दशमलव सात से दो दशमलव पाँच किलो। क्लास सिक्स की बात करें सेवन तो दो से तीन किलो। क्लास अगर हम एट्थ की बात करें तो ढाई से चार किलो। क्लास अगर नाइन्थ और टेंथ की बात करें तो ये दो दशमलव पाँच से चार दशमलव पाँच किलो तक। और जहां तक यहाँ पर हम देखें तो हम इलेवेंथ और ट्वेल्थ की बात करें तो ये साढ़े तीन से पाँच किलो। तो ये एक तरह से स्थिति दी गई है कि इससे ज्यादा भार बैग का बच्चों में न हो। तो उसके लिए जो भी पुस्तकें या नोटबुक यूज की जाती हैं उनको काफी पतले रूप में उनका उपयोग ज्यादा बढ़ाया जाए। इसी के साथ साथ प्रत्येक तीन महीने में टीचर्स को कहा गया है कि जो भी बच्चे बुक्स या मटेरियल लाते हैं बैग में उसका वो जांच करें। जो भी किसी भी दिन क्लास में लेक्चर होना है या जो भी क्लास टीचर लेने वाले हैं उसके संबंध में पहले से सूचना दी जाए, जिससे जो आवश्यक किताबें या पुस्तकें हैं या नोटबुक है उन्हीं को बच्चा लाए। तो इस तरह की स्थितियों को एक तरह से यहाँ पर इस स्कूल बैग पॉलिसी के माध्यम से एनसीईआरटी ने बताया है। एनसीईआरटी के ये जो दिशा निर्देश आए हैं, प्रमुख रूप से अगर हम देखें तो प्राइमरी प्राथमिक, सेकेंडरी माध्यमिक और एक तरह से सीनियर सेकेंडरी यानी उच्चतर माध्यमिक जो स्कूल हैं उनके लिए एक तरह से ये नियम लागू किए गए हैं। तो क्लास फर्स्ट से लेकर क्लास ट्वेल्थ के बीच में बच्चों के जो बैग हैं उनका भार क्या हो सकता है, इसकी एक तरह से जो लिमिट है वो एनसीईआरटी ने डिसाइड की है। इसी के आधार पर हमारा प्री का क्वेश्चन है। नए स्कूल बैग पॉलिसी 2020 के संबंध में निम्न कथनों पर विचार करें। इसे एनसीईआरटी के द्वारा प्राथमिक, माध्यमिक तथा उच्चतर माध्यमिक विद्यालयों के लिए लाया गया है। बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। अध्यापक तीन माह में एक बार सभी विद्यार्थियों के स्कूल बैग का निरीक्षण करेंगे। सही स्टेटमेंट है। तीसरा, स्कूल में पेयजल की उचित व्यवस्था सुनिश्चित करना। बच्चों के द्वारा स्कूल बैग के साथ साथ जो वाटर बोतल कैरी की जाती है वो उनके भार को ज्यादा बढ़ाती है। तो अगर पेयजल की अच्छी व्यवस्था स्कूल के अंदर सुनिश्चित की जाए तो पानी जो बोतल के थ्रू लाते हैं बच्चे वो नहीं लाएंगे। तो इसीलिए एनसीईआरटी के दिशा निर्देश में यह कहा गया है कि स्कूल में पेयजल की जो व्यवस्था है उसको उचित रूप में सुनिश्चित किया जाए। तो तीनों स्टेटमेंट सही है, तो आंसर डी सभी सत्य हैं। अगला देखें तो ये भारत में पैंगोलिन का एक तरह से जो अवैध रूप से व्यापार बढ़ता जा रहा है उसके संबंध में है। ध्यान रखें, दुनिया में जो आठ प्रजातियां पैंगोलिन की हैं, भारत में दो पाई जाती हैं। एक भारतीय पैंगोलिन कहलाता है और एक चीनी पैंगोलिन कहलाता है। पैंगोलिन की बात करें तो इसे आईयूसीएन के द्वारा संकटग्रस्त या एंडेंजर्ड स्पीसीज में एक तरह से डाला गया है। तो इसी पैंगोलिन के संबंध में हमारा प्री का क्वेश्चन है। पैंगोलिन की आठ प्रचलित प्रजातियों में से भारत में पैंगोलिन मानिस क्रैसिकाडेटा और चीनी पैंगोलिन मानिस पेंटाडैक्टिला पाया जाता है। तो सही स्टेटमेंट है। दूसरा देखें, पैंगोलिन को आईयूसीएन ने संकटग्रस्त प्रजाति घोषित किया है। तो अभी हमने देखा ये एंडेंजर्ड स्पीसीज में शामिल है। दोनों स्टेटमेंट सही है, तो आंसर सी एक तथा दो दोनों सत्य हैं।
यहाँ पर हम देखें तो केरल में बर्ड फ्लू का एक तरह से जो प्रभाव है वो दो जिलों में देखा गया है। यहाँ पर हम देखें तो कोट्टायम और अल्पुझा। तो टाइप ए जो इन्फ्लुएंजा का वायरस है उसके अलग अलग जो प्रकार हैं उनमें कुछ प्रकार के बारे में यहाँ पर टेस्ट किया जा रहा है। तो इन्फ्लुएंजा टाइप ए वायरस के बारे में आप ध्यान रखें कि दो तरह के प्रोटीन होते हैं, उनके आधार पर वायरस के अलग अलग प्रकार बनाए जाते हैं। तो पहला जो प्रोटीन का प्रकार है वो कहलाता है हेमाग्लूटिन और दूसरा न्यूरामिनिडेस। तो एच ए एन ए के नाम से इनको एक तरह से लिखा जाता है। और इसके आधार पर देखें एच ए के जो अलग अलग वेरिएशन होते हैं उसके आधार पर 18 सब टाइप हैं और एन ए यानी न्यूरामिनिडेस के जो अलग अलग सब टाइप्स हैं उसके आधार पर 11 इसमें सब टाइप्स बनते हैं। इन्फ्लुएंजा टाइप ए वायरस के जो अलग अलग प्रकार बनते हैं इन दोनों प्रोटीन के अलग अलग रूप में होने या दोनों के सम्मिलित रूप में होने से, इसके कारण से ज्यादातर जो भी वायरस हैं वो पक्षियों को प्रभावित करते हैं, लेकिन दो ऐसे सब टाइप्स हैं जो प्रभावित नहीं करते हैं। तो आपको ध्यान रखना है, पहला कौन सा है एच सेवनटीन एन टेन और दूसरा एच अट्ठारह एन इलेवन। तो ये दो ऐसे हैं जो पक्षियों को प्रभावित नहीं करते हैं, केवल चमगादड़ यानी बैट को प्रभावित करते हैं। अन्य जितने भी हैं वो पक्षियों को प्रभावित करते हैं। तो इसी इन्फ्लुएंजा टाइप ए वायरस के संबंध में हमने यहाँ पर आपको प्री का एक क्वेश्चन दिया है। इन्फ्लुएंजा टाइप ए विषाणु के संबंध में निम्न कथनों पर विचार करें। इसे सतह पर उपस्थित हेमाग्लूटिन तथा न्यूरामिनिडेस प्रोटीन के आधार पर अलग-अलग प्रकारों में बांटा जाता है। सही स्टेटमेंट है। इस विषाणु के सभी प्रकार पक्षियों को प्रभावित करते हैं। तो अभी हमने देखा कि दो प्रकार हैं, एक तो एच सेवनटीन एन टेन और एच एटीन एन इलेवन। जो पक्षियों को प्रभावित नहीं करता है वो किसको करता है? चमगादड़ को। तो सभी को जो कहा जा रहा है ये स्टेटमेंट गलत हो जाता है। तो पहला सही है, दूसरा गलत है, इसीलिए यहां पर आपका आंसर हो जाता है ए, केवल एक सत्य है। अगले न्यूज में देखें तो आने वाले जून के पार्ट पर आर्कटिक में भारत का जो एक्सपेडिशन है वो फिर से शुरू किया जाएगा। कोविड नाइन्टीन के कारण ये एक तरह से रुका हुआ है और वार्षिक आधार पर ये जो एक्सपेडिशन है हम आर्कटिक क्षेत्र में अनुसंधान के लिए संचालित करते हैं। तो ये national centre for polar and oceanic research उसके द्वारा प्रमुख रूप से इसको संचालित करने का कार्य किया जाता है। तो इसी के संबंध में हमारा प्री का क्वेश्चन है। भारत के आर्कटिक अभियान के संबंध में निम्न कथनों पर विचार करें। भारत ने आर्कटिक अभियान 2007 में प्रारंभ किया, बिल्कुल सही सही स्टेटमेंट है। हिमाद्री भारत का आर्कटिक में स्थित स्थायी रिसर्च स्टेशन है। दोनों स्टेटमेंट यहां पर सही है, तो आंसर आपका सी एक तथा दो दोनों सत्य हैं। एक नेक्स्ट न्यूज देखते हैं, Iran steps up uranium enrichment seize tanker. तो ईरान के द्वारा यूरेनियम का जो संवर्धन है वो बढ़ाया जा रहा है। यूरेनियम जो भी प्राकृतिक रूप से खनन करके प्राप्त किया जाता है उसमें यूरेनियम 235 समस्थानिक और 238 समस्थानिक, इसका हिस्सा अगर हम देखें तो 235 की मात्रा देखें हार्डली दशमलव सात परसेंट के आसपास होती है। तो ज्यादा बड़ा हिस्सा किसका होता है? यूरेनियम 238।
तो ये यूरेनियम बहुत अच्छे ईंधन के रूप में उपयोगी नहीं हो पाता है। तो करना यह पड़ता है कि यूरेनियम को संवर्धित किया जाता है, एनरिचमेंट, और इस प्रक्रिया में यह किया जाता है कि यूरेनियम में जो 235 समस्थानिक है इसकी मात्रा को बढ़ाया जाता है और 238 की तुलना में यह बढ़ता चला जाता है। तो इसे बढ़ाकर एक तरह से जब ऊपर के स्तर पर लाया जाता है तो ये जो ईंधन होता है, ये जो हमारे न्यूक्लियर रिएक्टर है वहां पर जो भी नाभिकीय विखंडन की अभिक्रिया उसमें आसानी से उपयोग किया जा सकता है। तो इसीलिए यूरेनियम एनरिचमेंट या यूरेनियम संवर्धन की जरूरत पड़ती है। अगर ऐसा हो जाए कि यूरेनियम 90% तक यूरेनियम 235 हो जाए, अगर 238 की तुलना में देखें तो 235 अगर 90% तक यूरेनियम में पहुंच जाता है तो ऐसे यूरेनियम को हम बोलते हैं हाईली एनरिच्ड यूरेनियम, यानी अत्यधिक संवर्धित यूरेनियम, और इसका उपयोग परमाणु बम में यानी हथियार बनाने में किया जा सकता है। तो इसीलिए यूरेनियम का जो संवर्धन ईरान कर रहा है इसको पश्चिमी देश एक तरह से रोकने का प्रयास करते हैं। इसी संबंध में हमारा प्री का क्वेश्चन है, यूरेनियम संवर्धन के संबंध में निम्न में कौन सा कथन असत्य है? तो इस विधि से यूरेनियम यू दो सौ पैंतीस समस्थानिक को दो सौ अड़तीस की तुलना में अधिक बढ़ाया जाता है, पहला सही है। तो दूसरा देखें, इस विधि से यूरेनियम में यू दो सौ अड़तीस समस्थानिक को दो सौ पैंतीस की तुलना में अधिक बढ़ाया जाता है, तो गलत है, दो सौ अड़तीस नहीं दो सौ पैंतीस को बढ़ाया जाता है। तो पहला सही है, दूसरा गलत है। हमें गलत पता लगाना है, हमें गलत मिल गए हैं। दो स्टेटमेंट और देख लेते हैं। सी, यह प्रक्रिया नाभिकीय ईंधन निर्माण में आवश्यक है, क्योंकि सामान्य जो यूरेनियम होता है उसमें 235 बहुत कम होता है, तो वो ईंधन के रूप में उपयोग नहीं हो सकता है। चौथा डी, अत्यधिक संवर्धित यूरेनियम को 90% या अधिक स्तर तक लाया जाता है, और ये एक तरह से हथियार या वेपन ग्रेड यूरेनियम एक तरह से कहलाता है, हाईली एनरिच्ड यूरेनियम। तो यह आंसर क्या है आपका? बी, क्योंकि हमें गलत पता लगाना है। आंसर आपका क्या है? बी। एक लास्ट क्वेश्चन देखें, अगर हम राइस के प्रोडक्शन की बात करें तो चीन विश्व में नंबर एक पर है, भारत पहले स्थान पर है। जब हम एक्सपोर्ट की बात करते हैं, निर्यात की, तो भारत सबसे बड़ा निर्यातक है। इसके अलावा थाईलैंड और वियतनाम ये भी प्रमुख निर्यातक हैं। लेकिन वियतनाम से बड़े पैमाने पर फिलीपींस के द्वारा जो चावल खरीदा गया, इस कारण से वियतनाम का जो घरेलू बाजार है वहां पर चावल के मूल्य काफी बढ़ गए हैं। तो उसको नियंत्रित करने के लिए वियतनाम एक दशक में पहली बार ऐसा हो रहा है कि भारत से वो चावल एक तरह से आयात करेगा। तो भारत जो सबसे बड़े चावल के निर्यातक में है, वियतनाम को अब चावल एक तरह से एक्सपोर्ट करेगा। तो इसी संबंध में हमने एक प्री का यहाँ पर आपको क्वेश्चन दिया है। निम्न कथनों पर विचार करें। भारत विश्व में चावल का सबसे बड़ा उत्पादक है, तो ये स्टेटमेंट आप देखें गलत है। सबसे बड़ा उत्पादक कौन है? चीन है। भारत दूसरे स्थान पर है। भारत विश्व में चावल का सबसे बड़ा निर्यातक है, ये स्टेटमेंट जरूर सही है कि हम सबसे बड़े निर्यातक या एक्सपोर्टर हैं। तो यहाँ पर पहला गलत है, दूसरा सही है, आंसर बी, केवल दो सत्य हैं। ये हमारे 5 जनवरी 2021 के समाचार विश्लेषण थे। आने वाले दिनों में अन्य दिनों के समाचार विश्लेषण हम आपको इसी तरह से उपलब्ध कराते रहेंगे।
जो भी आपको क्वेश्चन दिए गए उनकी आप प्रैक्टिस करें। BYJU'S government exam prep channel को आप बेहद पसंद कर रहे हैं, अधिक से अधिक संख्या में लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.